सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट बात दोस्तों, अगर आप लोग इस वीडियो को शानदार तरीके से यूटिलाइज करना चाहते हैं तो एक काम करिएगा, जैसे ही स्क्रीन पर आप लोगों को क्वेश्चन दिखता है आप लोगों को सबसे पहले वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, उसके बाद में आप लोगों को आंसर देखना है। इससे क्या होगा, आप लोग लंबे समय तक चीज़ों को याद रख पाएंगे। अगर सही होता है तो बड़ी अच्छी बात है, तो खुश होने वाली बात है, पर लेकिन अगर गलत होता है तो भी खुश होने वाली बात है। क्यों? क्योंकि यहीं पर ही गलत हो गया, अब एग्जाम में आप लोग उसको गलत नहीं करोगे। तो ये अपने आप में ये काफ़ी बड़ी स्टेटमेंट है। अगर इस तरीके से आप लोग प्रिपरेशन को लेकर चलोगे तो कोई भी दिक्कत आप लोगों को देखने को नहीं मिलेगी। तो मैं आशा करता हूँ आप लोगों ने अब तक की सारी वीडियो काफ़ी अच्छे से सुनी होगी और ये वीडियो देखने के बाद में आप लोगों का अच्छा खासा रिविजन भी होगा और प्रैक्टिस भी होगी। और जिसने कोई भी वीडियो नहीं देखी है उसको भी एक अच्छा खासा जिस्ट मिल जाएगा, ताकि एक कंफर्टेबिलिटी आ जाएगी जब एग्जाम में जाकर इंसान बैठेगा। तो उस तरीके से सारी चीज़ें जो है वो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो एक एक क्वेश्चन को ध्यान से सुनिएगा, बहुत ही डिटेल में डिस्कस करूंगा, कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। और जहां पर डाउट होगा उसको आप लोग पूछ लेना, ताकि आगे कोई भी डाउट देखने को न मिले। ओके दोस्तों, कई बार आप लोगों ने सुना होगा हाइपरटेंशन के बारे में, जिसको हिंदी में उच्च रक्तचाप बोलते हैं, कि उस इंसान का जो है, है ब्लड प्रेशर हाई हो गया। तो ये काफ़ी एक नॉर्मल बीमारी है। आजकल के रहन पहन खान सान की जैसी हमारी ज़िंदगी हो गई है, उसके चलते काफ़ी सारी दिक्कतें देखने को मिलती है। तो इससे रिलेटेड स्टडी की गई और उसके ऊपर ये क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, तो अटेम्प्ट कीजिए। नॉर्मली UPSC आप लोगों से ऐसे क्वेश्चन बड़ी फ्रीक्वेंटली पूछती है। बात की जा रही है हमारी कंट्री में जो सदर्न स्टेट यानी कि दक्षिण के जो राज्य हैं उनमें हाइयर आप लोगों को हाइपरटेंशन देखने को मिलेगा अगर देश के एवरेज के साथ में आप लोग कंपेयर करेंगे तो। पहली स्टेटमेंट। दूसरी स्टेटमेंट बोला है कि जो हाईएस्ट इन बिहार है और फिर दूसरे नंबर पर उत्तर प्रदेश है, जब हम लोग हाइपरटेंशन यानी कि उच्च रक्तचाप के बारे में बात करते हैं। तो आप लोगों को क्वेश्चन का आंसर देना है। ए में बोला गया ओनली वन, बी में बोला गया ओनली टू, सी में बोला गया बोथ वन एंड टू और डी में बोला गया ऑल ऑफ the above. सही आंसर क्या है? A B C F D. आप लोग आंसर बताइए, फिर मैं आप लोगों को बेसिकली यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर बताता हूँ। ठीक है, चलिए चलते चलते एक क्वेश्चन आप लोगों से और पूछ लेता हूँ, ये भी इसी टॉपिक से रिलेटेड है और दोनों के आंसर जो है फिर एक साथ एक्सप्लेन करूंगा। यहाँ पर बात की जा रही है किसके बारे में, 25 बाई 25 गोल। तो डायरेक्ट क्वेश्चन अगर कोई आप लोगों से पूछ ले आ रही है 25 बाई 25 गोल क्या है, तो आप लोग इसके बारे में क्या बोलेंगे? अगर पता होगा तो आप लोग बहुत अच्छी अच्छी बातें बोल देंगे, पर नहीं पता होगा तो फिर आप लोग कुछ भी नहीं बोल पाएंगे, तो आप लोगों को लगेगा यार पता नहीं क्या लिख दिया है। तो इस तरीके से टॉपिक को कवर करो कि कोई भी डाउट मन में न रह जाए, चाहे वो एग्जाम में हो चाहे किसी को पढ़ाना हो। तो इस तरीके से आप लोगों को लेकर चलना है। तो बात की जा रही है इसका एम है रिड्यूस करने के लिए जो प्री मैच्योर मोर्टेलिटी होती है due to non communicable disease, यानी कि जो नॉन कम्युनिकेबल डिजीज होती है उसकी वजह से प्री मैच्योर मोर्टेलिटी, यानी कि एक एज होती है उस एज से पहले इंसान का चला जाना, नहीं कहते जवानी में ही मौत हो गई, नॉन कम्युनिकेबल डिजीज वो बीमारी होती है अगर किसी को ब्लड कैंसर है तो उसी इंसान को रहेगा, वो ऐसा नहीं किसी के साथ में खाना खाएगा तो उसको भी लग जाएगा। तो ये जो कि बीमारी एक इंसान से दूसरे इंसान में नहीं पहुंचती है उनको नॉन कम्युनिकेबल डिजीज बोलते हैं। तो बोला गया 25% ये घट जाएगी 2030 तक का। दूसरा बोला गया है reducing the prevalence of the high blood pressure by the 25, ये बोला गया यहाँ पर 25% बाय 2030। तो यानी कि 2030 तक का 25% यहाँ पर कम करना है। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है ये आप लोगों को बताना है। Only one, only two, both one and two, या फिर यहाँ पर नन ऑफ द अबो। ठीक है, अब आप लोग इनको इनको क्वेश्चन को आप लोग अटेम्प्ट कीजिए। और मैं यहाँ पर एक तरीके से ये जो दोनों क्वेश्चन है ये अपने ही आप में काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जो आप लोग सोच रहे होंगे मैक्सिमम चांसेस ये होंगे अगर थोड़ा सा भी आप लोगों ने वो नहीं है ध्यान नहीं दिया होगा तो इन दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोग गलत करने वाले हैं। रीजन रीजन फिर से बड़ा कॉमन है जो अक्सर हम लोग भूल जाया करते हैं, यहाँ पर इनकरेक्ट लिखा हुआ है। अगर आप लोगों को पता भी होगा कि हाँ यार सही है आंसर ये मिल गया, पर फिर भी इंसान अगर क्वेश्चन को ढंग से नहीं पढ़ेगा तो क्वेश्चन को गलत करके बैठेगा। इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूं कि 3 से 4 क्वेश्चन जो है ना हर एक इंसान वो एग्जाम में इसलिए गलत करके आता है कि क्योंकि वो क्वेश्चन को ध्यान से नहीं पढ़ता है। इसलिए नहीं कि उसको पता नहीं है, पता सारी चीजें हैं, बट इसलिए क्योंकि वो क्वेश्चन को ध्यान से नहीं पढ़ता है। तो ध्यान से पढ़ना भी एक काफी बड़ी कला है, ये काम आप लोगों को जरूर करना है। ठीक है, अभी पहले पहले वाले क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। आप लोग कॉमन सेंस यहाँ पर यूज कर सकते हैं बड़ी आसानी से, और मैं आशा करता हूं आप लोगों ने इसको अटेम्प्ट कर लिया होगा। ठीक है, कॉमन सेंस कैसे यूज करेंगे? जैसे सदर्न स्टेट में मैंने पहली स्टेटमेंट में बोला, पहले तो आप लोग ये समझिए जो पहली स्टेटमेंट है और जो दूसरी स्टेटमेंट है वो एक दूसरे को कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है। यानी कि बोला गया सदर्न स्टेट में हायर आप लोगों को हाइपरटेंशन देखने को मिलेगा। अगर साउथ इंडिया यानी कि दक्षिण राज्य में जो राज्य है वहां पर आप लोगों को हाइपरटेंशन यानी कि उच्च रक्तचाप जो है ज्यादा है, तो फिर यहाँ पर हाईएस्ट भी तो उन्हीं में होना चाहिए था कि तमिलनाडु हो गया, केरला हो गया, आंध्र प्रदेश हो गया, बिहार या फिर उत्तर प्रदेश कहां से आ गया? अगर बिहार या फिर उत्तर प्रदेश में अगर ये ज्यादा है तो आप लोगों फिर यहां पर ये बोल सकते हैं कि कहीं ना कहीं अगर बात करें ये वाली जो स्टेटमेंट पहले वाली गलत है, यानी कि यहां पर या तो ए सही होगा या फिर बी सही होगा, यानी कि इनकरेक्ट पूछा गया तो दोनों में से कोई एक स्टेटमेंट होगी, तो आप लोग इसको तो कैंसिल कर सकते हैं कि इनमें से यहां पर ये नहीं होगी। इतना कॉमन सेंस समझ में आता है? ठीक है, चलिए अगर आप लोगों को थोड़ा सा ये पता है कि ये जो बीमारी है ये एक तरीके से लाइफ स्टाइल डिजीज आप लोगों को देखने को मिलेगी उन राज्य में जहां पर जो लोग हैं ज्यादा तगड़ी मेहनत करते हैं, एक तरीके से मेहनत की कमाई खाते हैं, मेहनत की कमाई तो हालांकि हर एक राज्य में खाते हैं, अदरवाइज इसको मत लेना, मतलब ऐसे राज्य जहां पर शरीर से मेहनत ज्यादा करनी पड़ती है और एजुकेशन लेवल थोड़ा कम आप लोगों को देखने को मिलेगा, वहां पर हाइपरटेंशन जो है वो आप लोगों को थोड़ा सा कम नजर आएगा, ऐसा आप लोग बोल सकते हैं। जहां पर एजुकेशन अच्छी है और जहां पर बैठकर लंबे समय तक काम करना पड़ता है वहां पर हाइपरटेंशन की बीमारी आप लोगों को ज्यादा देखने को मिलेगी, यानी कि एक तरीके से जो बॉडी का जो वर्कआउट है जो काफी कम है, ये आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है और ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। हाई एजुकेशन कहां पर है नॉर्मली, तो वो सादर्न स्टेट में है, यानी कि हमारी कंट्री के जो साउथ इंडिया के राज्य हैं वहां पर आप लोगों को हायर एजुकेशन देखने को मिलेगा।
तो इसलिए पहली स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट हो जाती है, ठीक है। और दूसरी स्टेटमेंट क्या होगी यहाँ पर, दूसरी स्टेटमेंट अगर बात करें यहाँ पर तो दूसरी स्टेटमेंट आप लोगों को इनकरेक्ट देखने को मिलेगी, ठीक है, यानी कि दूसरी स्टेटमेंट गलत हो गई अगर कॉमन सेंस इस तरीके से आप लोग लगाएंगे। और यहाँ पर आंसर क्या पूछा गया, अगर मैं आप लोगों से पूछूं तो इनकरेक्ट ही पूछा गया, तो सही आंसर क्या होगा, सही आंसर होगा यहाँ पर बी, ठीक है। तो डिटेल में एक्सप्लेन किया गया यहाँ पर सदर्न स्टेट में आप लोगों को हाइपर हाइपरटेंशन जो है वो ज्यादा देखने को मिलेगा, और इतना ज्यादा है कि जो नेशनल यानी कि देश का जो एवरेज है उससे भी ज्यादा आप लोगों को यहाँ पर नजर आएगा। अगर बात करें कंट्री का एवरेज कितना है यहाँ पर, 21% है वुमेन यानी कि महिलाओं का, 24% है मैन यानी कि मर्दों का, पुरुषों का। और अगर बात करें यहाँ पर एवरेज, ठीक है, यहाँ पर अगर बात करें एज जो है यहाँ पर अबोव द फिफ्टीन यानी कि 15 साल की उम्र से ऊपर की बात यहाँ पर की जा रही है। इतनी बात समझ में आती है। अब एक स्टेटमेंट यहाँ पर और याद रखिएगा, हमारे देश में सबसे ज्यादा केरला के अंदर में है, और केरला में कितना है 32। मैंने अभी बताया यहाँ पर 32 मैन का है, जबकि मैन का यहाँ पर 24 है, तो यहाँ पर देश के एवरेज से भी ज्यादा है। और महिलाओं का यानी कि वुमेन का कितना है, ये 30, और मैंने अभी बताया यहाँ पर 21 है देश का एवरेज, तो उससे भी ज्यादा है। तो ये काफी बुरी कंडीशन यहाँ पर देखने को मिलती है। तो पहले नंबर पर हो गया केरला, दूसरे नंबर पर हो गया यहाँ पर तेलंगाना। तो ये याद रखिएगा, क्वेश्चन डायरेक्ट अगर एग्जाम में आप लोगों से पूछ ले जाए तो कोई भी डाउट आप लोगों को नहीं होना चाहिए। तो ये हो गया इस क्वेश्चन का डिटेल में आंसर। कॉमन सेंस कैसे यूज करनी है वो भी मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताई, और यही बेसिक पर्पज भी होता है, ठीक है। आगे चलते हैं, इस क्वेश्चन का आंसर अब देखते हैं। यहां पर इसका आंसर क्या होगा, इसमें भी इनकरेक्ट ही पूछा गया है। तो यहां पर अगर डेटा के बारे में आप लोगों को थोड़ी सी भी नॉलेज होगी तो आप लोग आंसर दे पाओगे, वरना नहीं दे पाओगे। ऐसे में आप लोगों को डेटा पता होना चाहिए नॉर्मली, और एक तरीके से ऐसे क्वेश्चन गलत होने के भी चांसेस कई बार होते हैं कि तुक्का मारने की कोशिश करते हैं। जैसे कि मैं अगर तुक्का मारता एग्जाम में तो मैं क्या सोचता, मैं ये सोचता कि यार 2030 बोला गया है, 2030 यहां पर सही हो सकता है। क्यों? क्योंकि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल को भी अचीव करने का टारगेट 2030 ही है। तो मैं मतलब मैं बता रहा हूं अगर मैं एग्जाम में बैठा होता कैसे सोचता, ठीक है। तो इस तरीके से ऐसे क्वेश्चन में अगर नंबरिंग दे रखी हो थोड़ा सा, तो अगर पता हो आप लोगों को, और वहां पर तर्क वितर्क लगाने का कोई मतलब नहीं है, ये तर्क वितर्क तभी लगाने होते हैं अगर आप लोगों को लगता है यार अब तो जो है सिलेक्शन हो नहीं पा रहा है, अब थोड़ा सा गेस कर लेते हैं, तो ये जरूर याद रखिएगा, वरना क्वेश्चन और भी गलत होंगे। तो इनकरेक्ट पूछा गया है, और इनकरेक्ट में भी यहाँ पर अगर आप लोगों को पता भी है आंसर कि हाँ दोनों के दोनों गलत हैं, तो आप लोग नन ऑफ द अबव लगा दोगे और आप लोग पढ़ोगे नहीं, इनकरेक्ट पूछा गया तो आंसर यहाँ पर सी होगा। कैसे समझ लेते हैं। अगर बात करें जो 25 बाई 25 है तो इसका मतलब 25% कम करना है 2025 तक, और यहां पर भी 25% कम करना है 2025 तक, यानी कि दोनों स्टेटमेंट में 2025 आएगा, यहां पर 2030 नहीं आएगा। तो यहां पर चाहे बात कर लीजिए ब्लड प्रेशर के बारे में, चाहे बात कर लीजिए यहां पर नॉन कम्युनिकेबल डिजीज से प्रीमेच्योर जो डेथ हो रही है उसके बारे में, दोनों 25-25% कम करनी है और 2025 तक करनी है, इसलिए हर जगह 25-25 ही आप लोगों को याद रखना है। तो आंसर यहां पर सी हो गया। तो पूरा का पूरा टॉपिक डिटेल में कवर हो गया, एक ओवरव्यू भी आप लोगों को मिल जाए तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। आइए अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
ये जो क्वेश्चन है ये अपने ही आप में आप लोगों को काफी एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन देखने को मिलेगा, जिसके बारे में हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर खासकर क्वेश्चन आप लोगों से कई बार एग्जाम में पूछ ले जाते हैं। बात क्या की जा रही है, बात की जा रही है यहाँ पर अगर हम लोग बात करें इंडस सिविलाइजेशन के बारे में, और यहाँ पर भी मैं कॉमन सेंस के बारे में आप लोगों से थोड़ी सी बात करूंगा। और UPSC 2013 में एक क्वेश्चन पूछा गया, तो इंडस सिविलाइजेशन यानी कि जिसको नॉर्मली आप लोग सिंधु घाटी की सभ्यता भी बोलते थे, उसी के बारे में मैं आप लोगों से बात कर रहा हूं। तो पूछा गया यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट आप लोगों को बतानी है, ठीक है। इसी के साथ में यहाँ पर अगर आप लोग इसको ढंग से पढ़ेंगे तो क्वेश्चन का आंसर देंगे, वरना क्वेश्चन का आंसर नहीं होगा, ये भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो बात की जा रही है यहाँ पर ग्रेट प्लेस ऑफ, जो आप लोगों को देखने को मिलेगा great places and the temple, यानी कि बड़े बड़े विशाल मंदिर और महल वहां पर हुआ करते थे। प्लेसेस मतलब महल, ठीक है, पैलेसेस जो होते हैं, ठीक है। इसी के साथ में अगर बात करें तो देवी और देवताओं की पूजा करते थे यहाँ पर, ये बात की गई है। और उसमें खासकर अगर बात करें यहाँ पर वर्शिप जो की जाती थी बोथ मेल और फीमेल, यानी कि देवी और देवताओं की दोनों की पूजा की जाती थी, ठीक है। इसी के साथ में ये हॉर्स को भी जो बेसिकली बोला गया कि इंप्लॉयड करते थे, हॉर्स जो ड्रोन कहता है चैरियट इन द वॉरफेयर, यानी कि जो युद्ध लड़ा करते थे यहाँ पर ये ये बेसिकली रथों के ऊपर लड़ा करते थे, ये बातें यहाँ पर बोली गई है, ठीक है। तो ये जो यहाँ पर स्टेटमेंट यहाँ पर दे रखी है, इसमें यहाँ पर अगर बात करें तो यहाँ पर अगर ढंग से इसको आप लोग देखेंगे तो मैंने आप लोगों को पढ़ाया था। नॉर्मली अगर बात करें यहाँ पर ये दो जो पहली और जो अगर पहली और तीसरी स्टेटमेंट आप लोग यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बड़े बड़े मंदिर के बारे में बात की जा रही है, ठीक है, जबकि ऐसा कुछ वहां पर देखने को मिलता नहीं था। हाँ, जो मैन और वुमेन थे उनके में वहां पर काफी इक्वलिटी आप लोगों को देखने को मिलती थी, तो ये अच्छी बात थी वहां पर जो उस सभ्यता में यानी कि सिविलाइजेशन में। पर लेकिन वहां पर हॉर्स के भी अगर बात करें तो यहाँ पर एक तरीके से जो मेन अगर बात करें जो सिंधु घाटी की सभ्यता के बारे में बात की जा रही है तो उसके भी काफी कम आप लोगों को चांसेस देखने को मिलते हैं जहां पर हॉर्स ड्रोन यहां पर चैरियट यानी कि रथ आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये बातें बेसिकली यहां पर आप लोग समझिएगा। को भी और समझाने के लिए मैं आप लोगों को एक और क्वेश्चन का सहारा लूंगा तो 2017 में यहां पर UPSC के द्वारा पूछा गया। आप लोग खुद देखिए यहां पर पूछा गया बेसिकली ऋग्वैदिक आर्यन के बारे में और इंडस वैली के बारे में, और पहले वाला क्वेश्चन भी इंडस वैली के बारे में था। अब यहां पर आप लोग ये स्टेटमेंट देखिए, बोला गया है कि ऋग्वैदिक आर्यन जो है वो एक तरीके से डोमेस्टिकेट करते थे हॉर्सेस को, जबकि यहां पर अगर बात करें कोई भी एविडेंस नहीं मिलता है इंडस वैली के टाइम पर, तो ये यहां पर बोला गया है। तो यानी कि इंडस वैली के टाइम पर कोई भी एविडेंस आप लोगों को नहीं देखने को मिलेगा, तो एक तरीके से ये बातें यहां पर बोली गई है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट यहां पर हो जाता है। तो एक तरीके से स्टेटमेंट या तो पहली सही होगी या फिर गलत ये दूसरी सही होगी। तो इसका मतलब यहां पर ये हो गया कि अगर आप लोग पुराने क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट करके जाते हो तो एग्जामिनेशन हॉल में आप लोग कंफर्टेबल फील करोगे, ठीक है। आप लोग यहां पर देखते हैं तो यहां पर ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, और यहां पर ही मैंने आप लोगों को बता दिया घोड़े का यहां पर रथ नहीं देखने को मिलते थे, तो दोनों आपस में मिल गए यहां पर, तो यहां पर ये स्टेटमेंट क्या हो गई, ये गलत हो गई तीसरी, ठीक है। तो यहां पर तीसरी स्टेटमेंट गलत हो गई और यहां पर ये आंसर क्या हो गया, आंसर इसका भी हो गया। इसी तरीके से जब इसको पढ़ेंगे ऋग्वैदिक टाइम पर बात की जा रही है यहां पर बेसिकली ऋग्वैदिक टाइम पर कवच वगैरह यहाँ पर यूज किए जाते थे, कोट वगैरह, ठीक है, एक तरीके से हेलमेट वगैरह यूज किए जाते थे, ये बोला जा रहा है वॉरफेयर में। जबकि इंडस वैली सिविलाइजेशन में यहाँ पर not leave any kind of evidence using them, यानी कि ऐसा कोई भी यहाँ पर एविडेंस नहीं था कि इस तरीके की चीजें यूज की जाती है। शांति प्रिय लोग प्राणी थे यार, ऐसा कुछ नहीं कि वहां पर वो लड़ रहे थे, ठीक है। तो एक तरीके से अच्छी जिंदगी दे रहे, सिविलाइज थे लोग थे, इसलिए उसको इंडस वैली सिविलाइजेशन बोला जाता है, ठीक है। कल्चर नहीं सिविलाइजेशन बोला जाता है। तो सिविलाइजेशन कल्चर का नेक्स्ट वर्जन होता है, ऐसे आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। अगर बात की जाए यहाँ पर जो दूसरा यहाँ पर ऋग्वैदिक जो है वो गोल्ड, सिल्वर और कॉपर, ठीक है। तो यहाँ पर बोले जा रहे हैं इसके बारे में जानते थे, जाकि इंडस वैली वाले यहाँ पर कॉपर और आयरन के बारे में जानते थे। ये तो कई बार डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जा चुका है, आयरन के बारे में वो नहीं जानते थे। तो अगर आप लोग यहाँ पर जानते हैं सेकंड स्टेटमेंट गलत होगी तो वैसे आप लोग यहाँ पर इसको कट कर दोगे, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया यहाँ पर, आंसर इसका सी हो गया, जो मैंने अभी यहाँ पर एक्सप्लेनेशन दी है। तो दोनों क्वेश्चन अपने ही आप में एक दूसरे के लिए आंसर लिए बैठे हैं अगर देखा जाए तो, इसलिए बोलते हैं UPSC के पुराने क्वेश्चन पेपर जो हैं वो आप लोगों को अटेम्प्ट करने चाहिए। कई बार आप लोगों ने सुना होगा ना कि पुराने क्वेश्चन पेपर क्यों अटेम्प्ट करने चाहिए, तो अगर आप लोगों ने 2013 का ये क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट कर रखा होगा तो 2017 में आप लोग क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ये आप लोग यहाँ पर अंदाजा लगा सकते हैं, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है चीज जो कि आप लोग कनेक्ट जरूर करिएगा, और डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन बने तो इसलिए आप लोगों को पुराने क्वेश्चन पेपर सबसे पहले कवर करने चाहिए, इसके बाद में आप लोग चाहो तो कुछ और कवर कर लो, ये मेरा सजेशन है बेसिकली, और बाकी तो आप लोग करोगे वही जो आप लोगों के मन में है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। एक क्वेश्चन है यहाँ पर जो कि डायरेक्ट आप लोगों से एग्जाम में पूछा जा सकता है और रिसेंटली काफी ज्यादा न्यूज में भी था, तो इसलिए कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए क्वेश्चन अगर बन जाए तो। बात क्या की जा रही है, माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट ब्रीफ, ये एक रिपोर्ट है जो कि रिलीज की गई किसके द्वारा, ये क्वेश्चन आप लोगों से, और क्वेश्चन के साथ में पूरा टॉपिक आप लोगों का कवर हो जाएगा। आप लोग आंसर दीजिए, International Monetary Fund, World Bank, Asian Development Bank या फिर Organisation for Economic Cooperation and Development. तो सही आंसर यहाँ पर क्या होगा, अटेम्प्ट कीजिए पहले, उसके बाद में आंसर देखिएगा तो काफी अच्छा रहेगा। तो आंसर बताइए A B C F D. तो सही आंसर क्या है यहाँ पर, सही आंसर यहाँ पर माइग्रेशन एंड जो डेवलपमेंट ब्रीफ है इसका आंसर है बी, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब इसको थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूंगा, पहले एक और क्वेश्चन देख लेते हैं यहाँ पर। अगर बात करें यहाँ पर कौन सी कंट्री है, डिसेंडिंग ऑर्डर में आप लोगों को बताना है, जो कि रेमिटेंस काफी ज्यादा रिसीव की है 2021 में, मैक्सिको, चाइना, फिलीपीन या फिर इजिप्ट, यानी कि किसको रेमिटेंस सबसे ज्यादा यहाँ पर मिला है ये आप लोगों को बताना है। जिसको रेमिटेंस नहीं पता है उसको ये पता होना चाहिए कि बेसिकली जब बाहर से कमाई कर कर अपने देश में भेजते हैं तो उसको रेमिटेंस बोलते हैं। अगर आप लोग बाहर चले गए, यूएसए में जॉब कर रहे हैं, जापान में जॉब कर रहे हैं, वहां से कमाकर जो पैसा अपने घर भेज रहे हैं उसको आप लोग रेमिटेंस बोलते हैं। तो सबसे ज्यादा रेमिटेंस वो किसको मिला है तो ये एक बताना है आप लोगों को, और इनको आप लोगों को बढ़ते या फिर घटते क्रम में किसी में भी पूछ ले तो इस तरीके से डिस्कस करेंगे ताकि आप लोग उसका आंसर दे सकें। तो सही आंसर क्या है, one two three four, two one four three, three one three four one two या फिर फोर थ्री टू वन। तो सही आंसर आप लोगों को बताना है A B C F D, ठीक है। तब तक मैं आप लोग को एक्सप्लेन करता हूं, आप लोग इसको देखिए आंसर अटेम्प्ट कीजिए। वैसे एक्सप्लेनेशन बाद में देखिएगा, पहले आंसर दे लीजिए वीडियो को पॉज कर कर।
सही आंसर क्या है यहाँ पर? सही आंसर यहाँ पर है सबसे पहले तो जो World Bank and the latest जो यहाँ पर इसकी जो रिपोर्ट है उसका है माइग्रेशन एंड डेवलपमेंट ब्रीफ। तो वर्ल्ड बैंक की होगी जो मैंने अभी आप लोगों से डिस्कस की। अभी रेमिटेंस के बारे में आप लोगों से क्वेश्चन बनने के चांसेस काफी हो जाते हैं, इसलिए ध्यान से सुनिएगा। अगर दुनिया में पूछे सबसे ज्यादा रेमिटेंस किसको मिला है तो नॉर्मल सी बात है वो तो हमारे पास में आएगा, क्योंकि सबसे ज्यादा हमारे देश के लोग जो हैं आप लोगों को बाहर पढ़े लिखे देखने को मिलेंगे जो कि आज के डेट में काम करते हैं। ये इंटरेस्टिंग है, यहाँ पर मैक्सिको दूसरे नंबर पर आ गया, अब तक यहाँ पर चाइना दूसरे नंबर पर हुआ करता था, तो इसलिए यहाँ से क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन सकता है। यानी कि मैक्सिको जो है वो चाइना को रिप्लेस कर कर दूसरे नंबर पर आ गया, चाइना तीसरे नंबर पर, फिलीपीन चौथे पर और इजिप्ट जो है वो पांचवें नंबर पर यहां पर पहुंच गया। तो ये काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। रेमिटेंस जो है यूक्रेन के लिए यहां पर वो लार्जेस्ट रेसिपिएंट है यहां पर यूरोप और सेंट्रल एशिया से, ये बात की जा रही है 20% के करीब यहां पर बढ़ गया, जो कि काफी बड़ी बात है यहाँ पर ये, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि यहाँ पर यूक्रेन से छोड़कर दूसरे एरिया में जाकर यहाँ पर बेसिकली काम कर रहे हैं आज के डेट में। इंडिया ने यहाँ पर टॉप किया है 89 बिलियन और दूसरे नंबर पर जो मैक्सिको है वो 54 पर है और चाइना 53 पर है। यानी कि अगर ये दबाकर अपनी आधे से ज्यादा जनता को भी बाहर भेज देंगे ना, तब भी हमारे बराबर नहीं आ पाएंगे, इतने सारे लोग हमारे आज के डेट में बाहर जा रहे हैं। तो इससे आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। तो डायरेक्ट क्वेश्चन अगर आप लोगों से पूछ ले इंक्रीजिंग या फिर डिक्रीजिंग ऑर्डर में, तो मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को कोई कंफ्यूजन यहाँ पर होना चाहिए। क्वेश्चन ऐसा ही नहीं और तरीके से भी पूछा जा सकता है, जैसे कि कौन सी कंट्री ऐसी है जिसमें सबसे ज्यादा उसकी जीडीपी यानी कि ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, यानी कि एक साल के अंदर जो कोई कंट्री अपनी फिजिकल बाउंड्री के अंदर जितना पैसा कमाती है उसको उस कंट्री की जीडीपी बोलते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली पैसा कमाती है तो गुड्स और सर्विस टेस्ट पर प्रोवाइड कराती है, ठीक है। तो आप लोग ऐसा बोल सकते हैं। तो गुड्स और सर्विस प्रोवाइड कराती है तो उसको जीडीपी बोलते हैं। तो यहाँ पर लेबनान आप लोगों को 54% ये इसको रेमिटेंस से काम चलते हैं, समझ रहे हैं, यानी कि वरना कहानी खराब हो जाएगी। तो कोविड नाइन्टीन के टाइम पर ये सारे देश इसलिए जूझ गए थे। टोंगा जो है यहाँ पर 44 प्रतिशत, तजाकिस्तान 34, इसी के साथ में जो किर्गिस्तान आप लोगों को देखने को मिलेगा, किर्गिस रिपब्लिक ये 33, सोमा बेसिकली आप लोगों को देखने को मिलेगा 32। तो क्वेश्चन इस तरीके से भी पूछा जा सकता है। उन्होंने कहते हैं कि को एक तरीके से नाक चाहे सीधा पकड़ो चाहे हाथ घुमाकर पकड़ो, तो आप लोग एक तरीके से पहुंचोगे वहीं। तो यही आप लोगों को यहाँ पर इसका एक्सप्लेनेशन बताता है। तो कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। रिपोर्ट के बारे में पूछ ले तो आप लोगों को धड़ल्ले से आंसर देना है, और इस तरीके से कोई क्वेश्चन बन जाए कौन कौन सी कंट्री है तो आंसर इसका यहाँ पर ए हो गया। तो मैक्सिको, चाइना, फिलीपीन और इजिप्ट, और इससे पहले अगर बात आ जाए तो इंडिया सबसे टॉप पर बैठा ही है, ठीक है। तो आंसर काफी ये इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, आंसर भी इसका काफी प्यारा है, तो ए आंसर यहाँ पर हो गया, ठीक है। आंसर देते हुए चलना, इसी के साथ में अपना फीडबैक जरूर बता दिया करो कि कैसी आप लोगों को वीडियो लगती है, ताकि उसको और ज़्यादा अच्छे से इंप्रूव किया जा सके आने वाले लेक्चर्स के अंदर में, ठीक है। तो अच्छे से अटेम्प्ट किया करो, मुझे भी अच्छा लगता है जब आप लोग पार्टिसिपेट करते हो। तो ये भी एक काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और ये फिर से बार बार न्यूज में आ जा रहा है, किसकी वजह से यहाँ पर जब हम लोग डेब्रीज के बारे में बात करते हैं उसके बारे में भी एक क्वेश्चन और डिस्कस करूंगा आप लोगों से। तो बात की जा रही है इंडिया की एंटी सैटेलाइट जिसको ए सेट बोलते हैं मिसाइल जो है वो एक ज्वाइंट वेंचर है डीआरडीओ का किसके साथ में, तो ये क्वेश्चन आप लोगों को बताना है, इसरो का या फिर ये ministry of earth and science है या फिर नीति आयोग है या फिर नासा है। तो सही क्वेश्चन का आंसर आप लोग दीजिए। एक और क्वेश्चन है इसके साथ में जो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, उससे आप लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर ही मिल जाएगा साथ में, और एक क्वेश्चन और बराबर में डिस्कस हो जाएगा, ठीक है। तब तक इसको आप लोग अटेम्प्ट कीजिए और एक क्वेश्चन और देखिए। यहां पर बात की जा रही है प्रोजेक्ट नेत्रा के बारे में। तो प्रोजेक्ट जो नेत्रा है ये काफी इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में कई बार आप लोगों से पहले भी क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं और आगे भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये न्यूज में रहता है। न्यूज में रहने का मतलब ये है कि पहले क्वेश्चन बन चुके हैं और आगे भी बनेंगे, तो इसका मतलब ये कि आप लोगों को उस टॉपिक को अच्छे से तैयार कर लेना चाहिए ताकि अगर क्वेश्चन बने तो आप लोगों के माइंड में उसको लेकर कंप्लीट क्लैरिटी रहे, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। यार सबसे बड़ी बात होती है कंफ्यूजन स्टेट, जब इंसान कंफ्यूजिंग स्टेट में रहता है तो फिर दिक्कतें निकल निकल कर आती है। तो कंफ्यूजन आप लोगों को दूर करना है, इस तरीके चीजों को लेकर चलना है। तो बोला गया प्रोजेक्ट जो नेत्र है ये एक इनिशिएटिव है इसरो का, जो basically Indian space research organisation का। दूसरा बोला गया प्रोजेक्ट नेत्रा जो है वो एक अर्ली वार्निंग सिस्टम है, बेसिकली स्पेस के अंदर जो डेब्री है, डेब्रीज जो भी है यहाँ पर एक तरीके कूड़ा करकट है जो भी यहाँ पर उसके अंदर, तो उसको जो कि इंडियन सैटेलाइट को कोई यहाँ पर नुकसान ना पहुंचा दे उसको चेक करने का काम रहता है। इसी के साथ में जो नेत्रा है ये, ये बात करता है बेसिकली ये एक तरीके से गोल है कि कैप्चर करें यहाँ पर जियो सिंक्रोनस ऑर्बिट को। तो ये बातें यहाँ पर बोली जा रही है। तो कौन सी स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है ये आप लोगों को बतानी है। ए में बोला गया है वन एंड टू, बी में बोला गया टू एंड थ्री, सी में बोला गया वन एंड थ्री, डी में बोला गया ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। तो समझेंगे डिटेल में, पहले आप लोगों को पहले क्वेश्चन का आंसर देते हैं। जो यहाँ पर अभी रिसेंटली हम लोगों ने डिस्कस किया था, तो ये काफी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। तो आंसर क्या है यहाँ पर पहले आप लोग ये समझिएगा। इसका आंसर है ए, बेसिकली इसरो, यानी कि जो एंटी सैटेलाइट यहाँ पर है ये एक ज्वाइंट वेंचर है डीआरडीओ का और इसरो का, पहले तो ये याद रखिएगा। दूसरी बात ये होती है कि ऐसे मिशन आखिर लॉन्च क्यों करते हैं यार, कल को चलकर कोई हमारा सर कोई फोड़ने लगे तो हम लोगों को भी तैयार रहना है ना सामने वाले का सर फोड़ने के लिए, तो इसलिए ऐसे प्रोजेक्ट आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर इसी तरीके से आप लोग इसको समझ सकते हैं कि हम लोगों ने तैयार किया अपने आप को, कल को कोई हमारा सैटेलाइट तोड़ दे तो भाई साहब उसका थोड़ा ना छोड़ेंगे, पटक पटक कर तोड़ेंगे उसका भी। तो ऐसे आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं। जो टेक्नोलॉजी है यहाँ पर वो काफी ज्यादा हेल्प करती है यहाँ पर इन सब चीजों को टैकल करने में। पर लेकिन अगर कोई भी यहाँ पर इस तरीके से आप लोग सैटेलाइट तोड़ते हैं तो फिर वहां पर डिबरे यानी कि कचरा जो होता है वो इकट्ठा हो जाता है उस टाइम पर, तो उसको भी संभालना होता है, ये भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो इसी के नाम पर एक मिशन है जिसका नाम है यहाँ पर ई डी ऑर्बिट। डी ऑर्बिट मतलब ऑर्बिट में इतना सारा यार माल कचरा घूम रहा है, उसको हटाकर फेंको ना वहां से, तो ये आप लोगों को नजर आएगा यहाँ पर। तो इसको स्पेस जंक बेसिकली यहाँ पर हटाने की बात की जाती है। तो इसको कैच इट यानी कि कैच करो, इसको हटाओ। तो ये प्रोजेक्ट किसका है, ऐसा भी क्वेश्चन आप लोगों से बन सकते हैं। तो याद रखिएगा ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी का प्रोजेक्ट है। और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहां पर यह बनता है ये जो क्वेश्चन है आप लोगों से 2025 तक पूछा जाएगा। क्यों? क्योंकि ये प्रोजेक्ट अभी का नहीं है, ये 2025 में लॉन्च किया जाना है। तो अगर आप लोग आने वाले टाइम में एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप लोग ये क्वेश्चन को एक्सपेक्ट कर सकते हैं अभी भी आने वाले टाइम में भी। तो इस ऐसे क्वेश्चन को आप लोग हमेशा तैयार कर लीजिए। उन्हीं तो जैसे जैसे जनगणना हुई थी 2011 में, ठीक है, तो इस तरीके से समझ सकते हैं। तो यानी कि अब तक आप लोग उसको यूज करते हुए आ रहे हो। कहने का मतलब क्या हो गया, कोई भी ऐसी चीजें होती हैं गवर्नमेंट पांच साल में चेंज होती है, तो मिनिस्टर एक बार आप लोगों ने याद कर लिए तो आप लोगों को पता होना चाहिए। जैसे नोबेल प्राइज मिल गए, पूरे साल आप लोगों को देखने को मिलेंगे, तो उस साल के बीच में जो भी क्वेश्चन बनेंगे नोबेल प्राइज वहां पर कोई ना कोई पूछ ही लेगा। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोगों के तैयार होना चाहिए। अगर बात करें एंटी सैटेलाइट, जो यहाँ पर एंटी सैटेलाइट के बारे में, मिसाइल के बारे में, तो ये मिसाइल दोनों के द्वारा मिलकर यहाँ पर बेसिकली बनाई गई थी। और यहाँ पर आप लोगों से ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसको कहाँ से लॉन्च किया गया था, तो मिशन शक्ति का नाम इसको दिया गया था और इसको उड़ीसा से लॉन्च किया गया था, बेसिकली बालासोर से। एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा, इंडिया ये कारनामा करने वाला कौन से नंबर का देश बना था? ये आप लोग क्वेश्चन का आंसर दीजिए, ठीक है। इतना तो यार हक बनता है ना, छोटे छोटे क्वेश्चन एक दो आप लोग भी बता दिया करो। ये सारी चीजें आप लोगों से डिस्कस कर चुका हूँ, इसके ऊपर मैंने एक्स्ट्रा एक छोटी सी शॉर्ट वीडियो भी बनाई थी, ठीक है, तो आप लोग इसका आंसर दीजिए, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पर ये जो पूरा प्रोजेक्ट नेत्रा है इसके बारे में अगर बात करें तो आंसर तो यहाँ पर डी हो गया, यानी कि सारी की सारी स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है और सारा का सारा एक्सप्लेनेशन भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा। बेसिकली ये जो प्रोजेक्ट है नेत्रा, इसका बेसिक पर्पज यही है कि निगाह रखना कि कल को चलकर यहाँ पर स्पेस में जो भी चीजें हैं उनसे कैसे बचना है। हो सके तो आप लोगों से यहाँ पर फुल फॉर्म भी इसकी पूछ ले तो याद रखिएगा एन से बनता है नेटवर्क, ठीक है, पूरा याद रखिएगा network for space object tracking and analysis, ठीक है। तो network for space objects tracking and analysis, तो नेत्रा का इसका नाम दिया गया यहाँ पर। तो ये अभी भी रिसेंटली यहाँ पर न्यूज में आ गया था। तो ये प्रोजेक्ट आप लोग याद रखिएगा, जिसके चलते स्पेस की डिब्री पर ध्यान रखना और कैसे अपने सैटेलाइट को बचाना है, उसके चलते यहाँ पर देखने को मिला ये। तो इसके बारे में कल को कोई क्वेश्चन बने तो आप लोगों के माइंड में इसको लेकर क्लैरिटी होनी चाहिए, इसलिए यहाँ पर डिटेल में आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन दे दी गई है जो कि आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। और जियो स्टेशनरी ऑर्बिट जो कि लगभग छत्तीस हजार किलोमीटर दूर होता है, तो उसके ऊपर यहाँ पर ध्यान रखा जाता है। तो स्पेस जो सिचुएशनल अवेयरनेस है वो आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। एक प्रिडिक्शन किया जाता है ताकि अपनी चीजों को हम लोग बचा सकें और कल को चलकर कोई दिक्कतें देखने को मिले तो उससे अपने आप को निकाल सकें, ठीक है। ये क्वेश्चन बड़ा ही प्यारा है, 2016 में पूछा गया। इसका कोई गारंटी नहीं है कि ये आगे नहीं पूछा जाएगा, आगे भी पूछा जा सकता है, ऐसा नहीं कि पूछ लिया बस काम खत्म हो गया, क्योंकि टाइम टू टाइम न्यूज में रहता है। बात की जा रही है यहाँ पर जो करेंसी है बेसिकली आईएमएफ के, ठीक है, तो बेसिकली उसको एसडीआर बोलते हैं, स्पेशल ड्रॉइंग राइट। इसके अंदर यहाँ पर कौन सी ऐसी करेंसी है जो रिसेंटली अभी ऐड की गई है? रूबल, रैंड, इसी के साथ में इंडियन रुपी या फिर रिनमिनबी। तो ये आप लोगों को यहाँ पर पता होना चाहिए। तो सही आंसर आप लोग बताइए इसका क्या है, फिर मैं आप लोगों को आंसर अच्छे से देता हूं ताकि आप लोग चीजों को समझ सकें। पूरा टॉपिक अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा ताकि चीजों को समझ सकें। तो आंसर क्या है? आंसर इसका डी, ठीक है। समझते हैं पूरा यहाँ पर, अगर आप लोगों से कल को कोई क्वेश्चन पूछ ले।
आईएमएफ जो है बेसिकली यहाँ पर इसके अंदर एक बास्केट देखने को मिलती है जिसके अंदर करेंसी होती है, उनको आप लोग हार्ड करेंसी बोलते हैं। पहले तो आईएमएफ के बारे में बात पता होना चाहिए आप लोगों को, आईएमएफ क्या होता है, इसको बोलते हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अंदर आप लोगों को करेंसी यहाँ पर देखने को मिलती है। तो इसमें रिसेंटली अभी चाइनीज करेंसी को ऐड किया गया, ठीक है। तो उसके चलते यहाँ पर इसके अंदर जो है प्रेजेंट टाइम पर अब पांच करेंसी हो गई है। ये जो पांच करेंसी है, ये पांचों की पांचों करेंसी के नाम याद रखिएगा। यूएसए का डॉलर हो गया, यूरोपियन यूनियन का जो है बेसिकली आप लोगों को यहाँ पर जो है यूरो देखने को मिलेगा। देखिए दो चीजें और याद रखिएगा आप लोग, जो आप लोगों से कई बार क्वेश्चन पूछ जाते हैं। यूरोपियन यूनियन का जो यूरो है, ठीक है, और इसी के साथ में जो यहाँ पर बेसिकली जो जो यूके का जो बेसिकली पाउंड आप लोगों को देखने को मिलता है, उसमें कंफ्यूज मत होना। तो पाउंड का सिंबल ये है और यूरो का सिंबल आप लोगों को ये देखने को मिलेगा, तो ये आप लोग जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो आईएमएफ के अंदर आप लोगों को यहाँ पर जो करेंसी देखने को मिलती है तो उसके बारे में कई बार आप लोगों से क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं, तो इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो पांच करेंसी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलती है, जैसे अभी मैंने आप लोगों को बताया, तो डॉलर हो गया, यूरो हो गया, युआन हो गया, येन हो गया और पाउंड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो करेंसी आप लोगों को देखने को मिलती है, ये करेंसी जो है काफी बड़ा रोल प्ले करती है जब इंटरनेशनल लेवल पर आप लोग व्यापार करते हैं, सामान को खरीदते और बेचते हैं। तो इसके चलते यहाँ पर आप लोगों का कोटा भी रहता है। जैसे अगर बात करूं, सबसे इंपॉर्टेंट बात जो आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा वो ये है कि हमारी कंट्री का आज की डेट में कोटा जो है, खासकर जो वोटिंग राइट आप लोगों को देखने को मिलता है, उससे क्वेश्चन आप लोगों का बन सकता है। इंडिया जो है वो आप लोगों को देखने को मिलेगा 2.75 एसडीआर हमारा कोटा है यहाँ पर <coughs> इसके अंदर में, और जो वोटिंग राइट है वो है हमारा 2.63, ठीक है। जबकि चाइना का अगर बात करेंगे आप लोग यहाँ पर चाइना का देखने को मिलेगा अब फिलहाल के टाइम पर ये लगभग 6% हो गया चाइना का जो वोटिंग राइट है, ठीक है, हमसे काफी ज्यादा है। और इसी के साथ में आईएमएफ जो है, जैसे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम हो गया, ये याद रखिएगा वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, ये basic sorry world economic outlook forum नहीं आउटलुक, तो ये रिपोर्ट यहाँ पर इसी के द्वारा प्रस्तुत की जाती है। Global financial stability report, global financial stability जो रिपोर्ट है वो भी इसी के द्वारा प्रस्तुत की जाती है। फिस्कल जो मॉनिटर है वो भी इसी के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। इसी के साथ में रीजनल इकोनॉमिक आउटलुक जो है वो भी इसी के द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। तो यहाँ पर ये कुछ बेसिक चीजें हैं जिनके बारे में आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। कल को अगर क्वेश्चन पूछ ले तो आप लोग अगर अच्छे से इसको समझ पाओगे तो आंसर भी दे पाओगे। अब एक क्वेश्चन जो आप लोगों से लेटेस्ट अभी यहाँ पर पूछा जा सकता है वो आप लोगों को और बता देता हूँ। ये आईएमएफ के अंदर जो आप लोगों को करेंसी यहाँ पर देखने को मिल रही है, तो अभी जो इनका वेटेज है ये आप लोगों का चेंज होता है हर पांच साल में, ठीक है। अभी जो लेटेस्ट जो वेटेज चेंज हो रहा है वो उसका 2022 में आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। अभी फिर आने वाले टाइम में अगर बात की जाए इसका जो वेटेज चेंज होगा वो 2027 में आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यानी कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर पांच साल में आप लोगों को यहाँ पर इसका वेटेज जो है वो चेंज होता हुआ नजर आता है इसकी बास्केट के अंदर में, जिसमें आज के डेट में पांच करेंसी आप लोगों को देखने को मिलती है। तो जापान की येन है ये याद रखिएगा, और चाइना की जो है वो रिनबिन भी आप लोगों को देखने को मिलेगी, और जो पाउंड है वो है बेसिकली यूके की, और यूरो होगी बेसिकली यूरोपियन यूनियन की, और यूएसए का डॉलर हो गया। तो ये पांच करेंसी ऐसी हैं, अगर कहीं व्यापार आप लोग करोगे तो आसानी से इनको लिया और दिया जा सकता है एक दूसरे के साथ में। ये बेसिक चीजें हैं, ठीक है।
इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन पूछा गया 2013 में, यहाँ पर बोला गया कि जो इंडिया का जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व है उसके अंदर क्या देखने को मिलता है। तो यहाँ पर नॉर्मली फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व के अंदर में एक टर्म भी अगर आप लोगों को पता होगा कि लोन नॉर्मली देखने को आप लोगों को नहीं मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पर जहां जहां लोन है अगर आप लोग इसको भी हटा देंगे तो आंसर आ जाएगा। वैसे इसके अंदर आप लोगों को पता होना चाहिए बास्केट के अंदर आप लोग एसडीआर भी देखने को मिलता है, गोल्ड भी देखने को मिलता है और खासकर यूएसए के डॉलर आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो बाकी एसडीआर में और क्या क्या होता है ये मैं आप लोगों से पूछना चाहूंगा। कई बार आप लोगों को पढ़ा है इसके बारे में, तो आप लोग इसका आंसर देने में सक्षम है, तो मैं आशा करता हूं आप लोग इसको जरूर ट्राई करोगे। यानी कि एक बार ट्राई करो, आप लोग यहाँ पर इसको ट्राई करोगे तो आंसर भी आप लोग अच्छे से दे पाओगे, कोई दिक्कत आप लोगों को नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आगे चलते हैं, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो रिपोर्ट है ये पब्लिश की जाती है बेसिकली किसके द्वारा, आईएमएफ के द्वारा। हालांकि मैंने अभी थोड़ी देर पहले आप लोगों को आंसर बता दिया है, पर फिर भी देखता हूं कितनी शार्प है आप लोगों की मेमोरी, आप लोगों ने कितनी शांति में स्वभाव में इस आंसर क्वेश्चन को सुना था। आंसर एक्सपेक्ट करता हूं मैं आप लोगों से। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक के बारे में बात की जा रही है, तो यहाँ पर बेसिकली इसी के साथ में ग्लोबल स्टेबिलिटी रिपोर्ट के बारे में बात की जा रही है, फिस्कल मॉनिटर के बारे में बात की जा रही है, रीजनल इकोनॉमिक आउटलुक के बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है? ए में बोला गया वन टू थ्री, बी में बोला गया टू थ्री फोर, सी में बोला गया वन थ्री फोर और डी में बोला गया ऑल ऑफ द अबोव. तो सही आंसर आप लोगों को यहाँ पर बताना है। तो वही मैंने अभी आप लोगों को यहाँ पर थोड़ी देर पहले एक्सप्लेन किया है, आंसर यहाँ पर इसका डी हो गया और यहाँ पर आप लोगों के सामने आंसर भी हो गया, ठीक है। आईएमएफ के बारे में भी इंफॉर्मेशन आप लोगों के सामने है यहाँ पर, तो ये पीडीएफ जो है आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाती है, उसको आप लोग देख लेना ताकि कोई भी डाउट आप लोगों को न रहे, ठीक है, और आप लोगों के माइंड में एग्जाम के टाइम पर आप लोग रिवाइज भी कर सको। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। वैसे अगर आप लोगों ने जो अब तक मैंने आप लोगों को पढ़ा है अगर उसको भी आप लोगों ने ध्यान से सुना होगा तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग आसानी से दे दोगे, ठीक है। ये मैं आप लोगों को गारंटी से बता रहा हूँ, अगर जो मैंने अब तक पढ़ा है, मान लो आप लोगों को मैंने जो एक्स्ट्रा चीजें वो नहीं बताई है, पर लेकिन जितना बताया वो भी अगर याद होगा तो क्वेश्चन का आंसर दोगे। <laughs> मैं एक्सपेक्ट करता हूँ आप लोग इसको प्रैक्टिस करो, ट्राई करोगे, ठीक है। स्पेशल ड्रॉइंग राइट्स के बारे में बात की जा रही है, यानी कि एसडीआर बोलते हैं इसको, क्रिएट किया जाता है आईएमएफ के द्वारा, इनके इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा, और 1969 में क्रिएट किया गया। मैंने अभी इसके बारे में बताया नहीं आप लोगों को, तो आप लोगों को पता नहीं सही है यार स्टेटमेंट गलत है, चलो छोड़े, कोई नहीं पता इसके बारे में, ठीक है। आगे चलते हैं। एसडीआर जो है उसके बेस्ड अगर आप लोग बात करो तो इंटरनेशनल करेंसी देखने को मिलती है, यूएसए का डॉलर है, जापान का येन है, यूरो है, पाउंड है और चाइना की रिनमिन भी है। हाँ यार ये तो अभी पढ़ा है यहाँ पर, ये तो बिल्कुल सही है, जी हाँ बिल्कुल सही है। तो यहाँ उनके सेकंड स्टेटमेंट सही है, सेकंड स्टेटमेंट सही है तो ये यहाँ पर गलत हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं। एसडीआर जो है वो हर बेसिकली रिव्यू किया जाता है एवरी ईयर, ठीक है। तो एसडीआर तो स्पेशल ड्राइंग राइट की जो बास्केट है, इनके टोकरी है, वो हर साल रिव्यू की जाती है। मैंने अभी आप लोगों को यहाँ पर यही स्टेटमेंट पढ़ाई है और अगर अकेली ये स्टेटमेंट भी आप लोगों को पता है गलत है तो आंसर आप लोगों का ये हो गया। मैंने अभी पढ़ाया कि पांच साल में ये रिव्यू किया जाता है, 2022 से 2027 में आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है।
इससे पहले इसी तरीके से पांच साल पहले आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिला था। तो एवरी ईयर नहीं रहता है और ऐसे काम होते हैं यार, हर साल करेंगे तो वो हुआ लिया यहाँ तो काम, वो नहीं कहते कि बस अब तो चल चुला लिया काम, तो ये दिक्कतें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ऐसी चीजें नहीं होती हैं यार ये कि इसको हर पहलू पर बैठ बैठ कर इसको चेक करते रहेंगे, चेंज करते रहेंगे। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग यहाँ पर समझिएगा। तो क्वेश्चन बने तो कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, अच्छे से आप लोग इस तरीके जो स्टेटमेंट है ध्यान रखिएगा। और इकोनॉमी सेक्शन के अंदर आप लोगों से ऐसे क्वेश्चन जो है वो भाग भाग कर पूछे जाते हैं, तो इसलिए कहता हूँ ऐसे क्वेश्चन आप लोग अच्छे से तैयार करिएगा, ठीक है। ये क्वेश्चन UPSC में पूछा गया था और मैंने आप लोगों को ये पढ़ाया भी है रिसेंटली अभी, और आगे भी यहाँ से क्वेश्चन बन सकते हैं क्योंकि रिसेंटली अभी यहाँ पर पर्सन विद डिसेबिलिटी एक्ट जो है वो न्यूज़ में भी था और उसके अंदर आप लोगों को कई बार जो है अलग अलग स्कीम भी देखने को मिलती है उसके चलते, ठीक है, जो पर्सन विद डिसेबिलिटी होते हैं यानी कि जो दिव्यांगन होते हैं। तो UPSC के द्वारा 2011 में क्वेश्चन पूछा गया यहाँ पर और जो सेट था उसका क्वेश्चन नंबर 34 था ये। तो इसमें बात की जा रही है पर्सन विद डिसेबिलिटी के बारे में। तो यहाँ पर बोला गया है कि जो बेनिफिट है यहाँ पर वो अवेलेबल है यहाँ पर अंडर the law, यानी कि कानून के हिसाब से, तो ये आप लोगों को बताना है, ठीक है। तो यानी कि कौन कौन से आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेंगे क्वेश्चन अगर आप लोगों से पूछ ले। पहली स्टेटमेंट में बोला गया कि फ्री स्कूलिंग देखने को मिलेगी till the age of 18 year in the government जो यहाँ पर रन स्कूल रहते हैं, पहली स्टेटमेंट। दूसरा बोला गया प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट रहता है लैंड का या फिर बिजनेस का, यानी कि जमीन का या फिर बिजनेस का प्रेफरेंस दिया जाता है यहाँ पर अलॉटमेंट में। इसी के साथ में यहाँ पर जो बात की जाती है रैंप्स इन पब्लिक बिल्डिंग, ठीक है, तो जो पब्लिक बिल्डिंग होते हैं उनमें प्रॉपर रैंप बनाया जाता है ताकि आसानी से उतरा जा सके और चढ़ा जा सके। तो कॉमन सेंस से भी अगर आप लोग इसको देखोगे तो ये सारी चीजें ऐसी लग रही हैं सुनने में कि हाँ यार ऐसा कुछ होता होगा, ठीक है। तो वैसे तो हालांकि ये ऐसी बातें भी बोलना सही नहीं है कि कॉमन सेंस हर जगह यूज हो जाती है, थोड़ा सा आप लोगों को ज्ञान भी होना चाहिए, बेसिक इन्फॉर्मेशन कम से कम होनी चाहिए। अभी मैं आप लोगों को बताता हूं जो कि क्वेश्चन भी आप लोगों से कई बार बनता है। आप लोगों को पता है हमारी कंट्री में एक बच्चे को जो 6 से लेकर 14 साल का बच्चा है उसके लिए फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन की हम लोग बात करते हैं। तो फ्री एंड कंपलसरी जो एजुकेशन है यहाँ पर अगर उसके बारे में आप लोग बात करेंगे तो ये एक तरीके से 6 से लेकर 14 साल के बच्चों को जो दी गई है वो ऐसे ही नहीं मिली। 86 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट किया गया हमारे संविधान में, यानी कि छियासीवां संशोधन किया गया 2002 में, और उसके चलते संविधान में संशोधन भी कहां पर किया गया, पार्ट थर्ड में आप लोगों को देखने को मिलेगा जो कि फंडामेंटल राइट की कैटेगरी में आते हैं, आर्टिकल 12 से लेकर आर्टिकल 35 तक। इसके अंदर जो आर्टिकल 21 है उसके अंदर आप लोगों का संशोधन किया गया, आर्टिकल 21 ए ऐड किया गया। तो जब आर्टिकल 21 ए ऐड किया गया तो इसमें यह बोला गया कि 6 से लेकर 14 साल के बच्चों को free and compulsory education provide करानी है, नॉर्मल बच्चे को, दिव्यांगन को नहीं, नॉर्मल बच्चों को। पर लेकिन अगर वो बच्चा ऐसा है जिसको कोई डिसेबिलिटी है, चल फिर नहीं पाता है, सुन नहीं पाता है, बोल नहीं पाता है, कुछ ऐसा काम है, देख नहीं पाता है, उसके लिए 6 से लेकर 14 साल जो है ये 6 से लेकर 18 साल हो जाता है, ठीक है। ऐसे आप लोग यहां पर समझ सकते हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है जिसके चलते आप लोग याद रखिएगा निःशुल्क एजुकेशन यहां पर प्रोवाइड कराई जाती है। तो ये यहां से क्वेश्चन आप लोगों के बनने के चांसेस हो जाते हैं। इसी के चलते यहां पर जो चेंज किया गया वो पार्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा जो फोर ए के अंदर भी चेंज किया गया फंडामेंटल ड्यूटीज के अंदर में। फंडामेंटल ड्यूटीज के अंदर में क्या चेंज किया गया था? पेरेंट्स की ड्यूटी बनाई गई थी कि वो अपने बच्चों को स्कूल में भेजेंगे, नहीं तो पेरेंट्स जो हैं उनको जेल में भी डाला जा सकता है अगर वो बच्चों के फंडामेंटल राइट का हनन कर रहे हैं तो। तो ये बेसिक क्वेश्चन आप लोग यहाँ पर निकल कर आ जाते हैं। तो इस तरीके से अगर चीजों को समझोगे तो कभी भी आप लोग क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो सारी की सारी स्टेटमेंट आप लोगों को यहाँ पर सही देखने को मिलेगी और आंसर इसका डी हो गया। तो 2011 में UPSC के द्वारा डायरेक्ट ये क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है। तो इस तरीके से समझ सकते हैं, कोई कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए। देखिए जब भी कोई चीज पहली बार होती है तो वहां से क्वेश्चन बनने के चांसेस आप लोगों के और ज्यादा हो जाते हैं। उसी के बारे में यहां पर बात की जा रही है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यहां पर अभी बात करें ज्वाइंटली यानी कि मिलकर यहां पर जो एक पर्टिकुलर रिपोर्ट पब्लिश की गई है, तो ये आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। क्यों? क्योंकि फर्स्ट टाइम ग्लोबल रिपोर्ट है जो कि असिस्टिव टेक्नोलॉजी के बारे में बात करती है। असिस्टिव टेक्नोलॉजी क्या है? जैसे मैं आप लोगों को लेक्चर पढ़ा रहा हूं यहां पर, तो मैं चश्मा लगा रखा है, तो चश्मा मुझे असिस्टेंस प्रोवाइड करा रहा है चीजों को ढंग से क्लियर देखने में। जिस पेन से मैं लिख रहा हूं ये पेन मुझे आप लोगों को लिखकर चीजें समझाने में असिस्टेंस प्रोवाइड करा रहा है। जिस टैबलेट के ऊपर मैं लिख रहा हूं उस टैबलेट की हेल्प से मैं आप लोगों को लिखकर समझा पा रहा हूं। जिस, जिस जो सॉफ्टवेयर से मैं स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा हूं उसकी हेल्प से मुझे असिस्टेंस मिल रहा है। ये पीपीटी जिसके ऊपर मैं लिख रहा हूं ये भी एक असिस्टेंस प्रोवाइड कराने की चीज है। ऐसी जो इंसान चल नहीं पाता है, व्हील चेयर उसके लिए असिस्टेंस है। जिसके पैर में कोई प्रॉब्लम है वो छड़ी लेकर चलता है, डंडा उसके लिए असिस्टेंस है। एक मोबाइल आप लोगों के लिए असिस्टेंस प्रोवाइड कराता है। तो ये सारी असिस्टिव टेक्नोलॉजी होती है। तो इसको ध्यान में रखते हुए अभी यहाँ पर एक रिपोर्ट पब्लिश की गई किसके द्वारा, तो ये याद रखिएगा यहाँ पर ये डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यहाँ पर मिलकर काम किया गया। किसके साथ में? यूनिसेफ के साथ में, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम के साथ में, यूनेस्को के साथ में या वर्ल्ड बैंक के साथ में। सही आंसर क्या है? A B C F D आप लोग को बताना है। आंसर दीजिए फिर मैं आप लोग को आंसर बताता हूँ। आंसर आप लोगों को यहाँ पर इसका ए देखने को मिलेगा। बहुत ही डिटेल में ये पूरा टॉपिक मैंने आप लोगों के लिए कवर किया था, जिसमें असिस्टिव टेक्नोलॉजी के बारे में बात की थी यहाँ पर, ठीक है। तो ये सारी असिस्टेंस प्रोवाइड कराने वाली टेक्नोलॉजी है और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के साथ में मिलकर यूनिसेफ के द्वारा यहाँ पर ये जो रिपोर्ट है ये यहाँ पर पब्लिश की गई, यानी कि यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड के द्वारा मिलकर यहाँ पर ये पहली रिपोर्ट पब्लिश की गई, जिसको बोलते हैं global report on assistive technology. Important बात यहाँ पर यह बोली गई कि 2050 तक बहुत सारे लोग जो है वो बुजुर्ग होने वाले हैं, इंक्रीज होने वाली है नॉन कम्युनिकेबल डिजीज, तो असिस्टिव टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट जो है वो और ज्यादा बढ़ने वाली है आने वाले टाइम पे, तो इसके ऊपर और ज्यादा काम यहाँ पर करना चाहिए। तो ये काफी इंपॉर्टेंट मुद्दा आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगा। तो डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में अगर बन जाए तो कंफ्यूजन आप लोगों को नहीं होना चाहिए, ऐसे क्वेश्चन आप लोगों को डायरेक्ट एग्जाम में देखने को मिल जाते हैं। आंसर क्या हो गया? आंसर यहां पर इसका ए हो गया। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, UPSC के द्वारा 2011 में पूछा गया और काफी डिटेल में आप लोगों को एक्सप्लेन करूंगा एक एक पॉइंट, कोई कंफ्यूजन नहीं होगा और आगे भी क्वेश्चन बन सकता है। बात क्या की जा रही है यहां पर? बात की जा रही है बेसिकली इन सीटू के बारे में। इन सीटू कंजर्वेशन क्या होता है इसके बारे में यहां पर पूछा जा रहा है और बोला जा रहा है कि यहां पर ये one of the following is not the in situ, यानी कि कौन सा इनमें से इन सीटू नहीं है। तो इन सीटू और एक्स सीटू क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे और फिर आगे भी समझेंगे। तो biosphere reserve, botanical garden, national park या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो ये एक सही आंसर यहाँ पर क्या है, आप लोग इसको अटेम्प्ट कीजिए और मैं आप लोगों को तब तक एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। अटेम्प्ट कर लिया करो एक बार, फिर आंसर देखा करो, ठीक है।
सबसे पहले जब बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के बारे में हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर दो तरीके देखने को मिलेंगे, इन सीटू और एक्स सीटू। आमतौर पर अगर आप लोगों को नॉर्मल भाषा में समझाऊं एक लेमैन लैंग्वेज में, तो ये बिल्कुल ऐसे है जैसे अगर आप लोग अपने घर में रहते हैं, आप लोगों का होम स्वीट होम, वहां पर आप लोगों को रखा जा रहा है, पढ़ाया जा रहा है, आप लोगों को प्रॉपर केयर की जा रही है, खाना पीना टाइम पर मिल रहा है, सारी चीजें, आप लोगों की जिंदगी मजे में चल रही है। इसका मतलब आप लोग इन सीटू कंजर्वेशन के अंदर है, जहां पैदा हुए वहीं पर ही हैं, आप लोगों को बाहर नहीं ले जाया गया। पर लेकिन अगर आप लोग हॉस्टल के अंदर चले जाते हैं तो इसका मतलब आप लोग जहां पर हैं, जो नेटिव जगह है, वहां से आप लोग कहीं हॉस्टल में जाकर रह रहे हैं और वहां पर आप लोग खा रहे पी रहे हैं, अपनी जिंदगी जो है आप लोगों की चल रही है, तो ये एक्स सीटू कंजर्वेशन हो गया। तो इन सीटू जैसे कि नेशनल पार्क हो गया, सेंचुरी हो गया, बायोस्फीयर रिजर्व, ये सारी चीजें आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये इन सीटू की कैटेगरी में आते हैं, जहां से हो वहीं पर ही आप लोगों का ध्यान रखा जा रहा है। पर लेकिन जो चिड़ियाघर जू में जाते हैं आप लोग बोलते हैं ना, वहां पर हाथी भी था, वहां पर शेर भी था, वो वहां पर थे नहीं, उनको रखा गया है लाकर। बोटनिकल गार्डन हो गया यहाँ पर ये, तो ये वो एरिया है जहां ये होते नहीं है, इनको लाकर रखा जाता है, तो उसको आप लोग एक्स सीटू कंजर्वेशन बोलते हैं। तो अब आप लोग क्वेश्चन को यहां पर समझिए, बोला गया इन सीटू में क्या होता है, बायोस्फीयर रिजर्व, ठीक है, इसी के साथ में यहां पर बोटनिकल गार्डन, नेशनल पार्क या फिर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो जो बोटनिकल गार्डन है वो यहां पर सही आंसर आप लोगों को देखने को मिलेगा। क्यों? क्योंकि वो एक्स सीटू है, वो इन सीटू की कैटेगरी में यहां पर नहीं आता है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों से ऐसे एग्जाम में पूछे गए ऑलरेडी, ठीक है। तो बेसिक इंफॉर्मेशन है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। अगर क्वेश्चन एग्जाम में बन जाता है, पॉइंट क्लियर होना चाहिए माइंड में, तो आप लोगों को अच्छा लगेगा एग्जामिनेशन हॉल में बैठकर भी, ठीक है। आगे चलते हैं। ये भी काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन इसलिए भी न्यूज में है क्योंकि अभी यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी एक्ट के अंदर में भी अमेंडमेंट किए जा रहे हैं, तो उसके चलते भी क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। तो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट इंडिया के अंदर में बेसिकली कहां कहां पर पाए जाते हैं ये पूछा गया है। तो यहाँ पर हिमालयन, ईस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट या इंडो बर्मा। तो सही आंसर यहाँ पर क्या है ये आप लोगों को बताना है। ए में बोला गया 1 एंड 2 3, बी में बोला गया 2 3 4, सी में बोला गया 1 3 एंड 4, डी में बोला गया ऑल ऑफ द अबव. तो अटेम्प्ट कीजिए, सही आंसर देखता हूं कौन कौन देता है, फिर उसके बाद में आंसर देखना। सही आंसर वैसे यहाँ पर सी है, यानी कि एक तो जो हिमालयन वाला रीजन हो गया यहाँ पर, इसमें आप लोगों को बहुत सारा रीजन उत्तर बेसिकली जम्मू कश्मीर का, इसी के साथ में उत्तराखंड का, हिमाचल प्रदेश का आप लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये रीजन हो गया। इसी के साथ में आप लोगों को नॉर्थ ईस्ट वाला रीजन यहाँ पर देखने को मिलेगा। तीसरा आप लोगों का वेस्टर्न घाट है और चौथा अंडमान निकोबार वाला एरिया, बेसिकली जो निकोबार वाला एरिया है ये देखने को मिलेगा। और इसको यहाँ पर बेसिकली सुंदरलैंड के नाम से भी आप लोग जानते हैं, ठीक है। तो इस सुंदरलैंड में आप लोग यहाँ पर include Nicobar group of island, Indonesia, Malaysia, Singapore, Philippine, तो ये वाला एरिया भी आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिल जाता है। तो वेस्टर्न घाट हो गया, ठीक है, आप लोगों के सामने यहाँ पर ये, इसको आप लोग याद रखिएगा। ईस्टर्न हिमालय हो गया, ईस्टर्न घाट नहीं है, ठीक है। ये कंफ्यूजन में आप लोगों को डाल सकता है यार, ईस्टर्न घाट बोला था, ईस्टर्न हिमालय है भाई साहब, ईस्टर्न घाट नहीं बोला आप लोगों को। तो आंसर यहाँ पर सी हो गया। जरा जरा सी स्टेटमेंट अगर आप लोग एग्जाम में गलत कर दोगे तो बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो आप लोग गलत कर बैठोगे, इसलिए कोई भी स्टेटमेंट को ध्यान से पढ़ना है ताकि क्वेश्चन अगर बने तो माइंड में कोई कंफ्यूजन आप लोगों को देखने को न मिले। तो इस तरीके की चीजों को तैयार करना है, ठीक है। तो ये बेसिकली चीज होती है जो आप लोगों को पता होनी चाहिए।
ये क्वेश्चन भी आप लोगों से एग्जाम में बन सकता है और आप लोगों से यहाँ पर पूछा सकता है पहले कौन सा था, दूसरा कौन सा था और तीसरा कौन सा था। एक शब्द है यहाँ पर बायोडाइवर्सिटी, एक शब्द आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी और तीसरा देखने को मिलेगा बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट। तो ये तीनों की तीनों स्टेटमेंट जो है, ये तीनों के तीनों जो शब्द हैं किसी और के द्वारा ये टर्म दी गई है और अलग अलग इंसानों के द्वारा। तो ये आप लोगों को बताना है ये सही है, करेक्टली मैच है या फिर इनकरेक्ट है। बायोडाइवर्सिटी जो है ये बोला गया है ये वोल्टर जी रोजन के द्वारा यहाँ पर दिया गया है। तो वोल्टर जी रोजन ने 1985 में 1985 में इसको बताया, पहली स्टेटमेंट। दूसरी स्टेटमेंट में यहाँ पर बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी जो है ये बेसिकली एक पर्टिकुलर पर्सनैलिटी थे जिनका नाम था आर्थर हैरिस। तो आर्थर हैरिस के द्वारा यहाँ पर 1916 में इसको दिया गया, ये स्टेटमेंट है। तीसरा बोला गया बायोलॉजिकल जो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है यहाँ पर ये ये किसके द्वारा दिया गया, ये दिया गया बेसिकली नॉर्मन मारियस के द्वारा, ठीक है। तो नॉर्मन जो मारियस है उनके द्वारा 1988 में ये स्टेटमेंट दी गई। तो यानी कि इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर में ये पूछा जा सकता है, सही आंसर बताना है। ए में बोला गया वन एंड टू, बी बोला गया टू एंड थ्री, सी बोला गया वन एंड थ्री और डी बोला गया ऑल ऑफ the above. सही आंसर बताइए A B C F D. चलिए आंसर आप लोगों को बता देता हूं, कोई कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। यहाँ पर याद रखिएगा टोटल दुनिया के अंदर में 36 बायोडाइवर्सिटी है हॉटस्पॉट, इसमें से चार आप लोगों को इंडिया के अंदर देखने को मिलेंगे जो अभी हम लोगों ने डिस्कस किए। जो टर्म है बायोडाइवर्सिटी यहाँ पर ये फर्स्ट टाइम कौन की गई थी यहाँ पर बेसिकली वोल्टर जी रोजन के द्वारा, तो ये 1985 में। फिर यहाँ पर आर्थर जो हैरिस है उनके द्वारा 1916 में ये क्या बताया गया यहाँ पर बायोलॉजिकल बेसिकली डाइवर्सिटी। और फिर बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट जो है ये नॉर्मन मेयर के द्वारा 1988 में यहाँ पर बताए गए, ठीक है। तो ये याद रखिएगा काफी हद तक अगर बात करें यहाँ पर दो क्राइटेरिया भी इसके लिए रखे गए, जैसे कि अगर बात करें 1500 से ज्यादा है, यहाँ पर बात की जा रही है मस्ट कंटेन एटलीस्ट 1500 स्पीसीज, ठीक है। जो बेसिकली जो वैक्यूनल जो यहाँ पर जो एक तरीके से वस्कुलर जो प्लांट है ये बेसिकली माना जाता है कि 0.5% वर्ल्ड की जो टोटल एंडेमिक जाति होनी चाहिए और 70% जो है ओरिजिनल नेटिव जो है वो यहाँ पर लॉस कर चुके हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर इनको ये दर्जा दिया जाता है। तो आंसर आप लोगों को पता होना चाहिए यहाँ पर, तो आंसर इसका डी हो गया। माइंड में बिल्कुल क्लैरिटी आप लोगों को रखनी है, ठीक है। तो बेसिक इंफॉर्मेशन है, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। एक और क्वेश्चन यहाँ पर अगर बात करें, ये इसके बारे में भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, आइडिया होना चाहिए। छिहत्तर प्रतिशत यहाँ पर ऑल एनिमल, बारह प्रतिशत बर्ड्स, यहाँ पर रेप्टाइल्स और एम्फीबियन यानी कि उभयचर, और यहाँ पर जो रेप्टाइल यानी कि खिसर कर सरने वाले, तो ये यहाँ पर ये इतने हमारे देश में पाए जाते हैं बोला गया है। तो ए बोला गया वन टू थ्री, बी बोला गया टू थ्री फोर, सी बोला गया वन थ्री फोर, डी बोला गया ऑल ऑफ the above. सही आंसर क्या है A B C F D, ये आप लोग बताइए। तो ये स्टेटमेंट ऐसी है, इसको आप लोगों को मैं बता ही देता हूँ, आंसर यहाँ पर डी है, बाकी यहाँ पर सारे के सारे लिखे हुए हैं। हमारी कंट्री में यहाँ पर सात प्रतिशत मैमल, बारह प्रतिशत चिड़ियाएं, इस छह प्रतिशत रेप्टाइल्स, चार प्रतिशत एम्फीबियन और तैंतीस प्रतिशत टोटल आप लोगों को प्लांट स्पीसीज एंडेमिक इंडिया के अंदर देखने को मिलेगी। तो ऐसे क्वेश्चन भी आप लोगों से एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो अगर माइंड में कंफ्यूजन होगा तो आंसर नहीं दे पाएंगे, और अगर कंफ्यूजन नहीं होगा तो क्लैरिटी में आप लोग आंसर दे पाएंगे। तो आंसर यहाँ पर डी हो गया। तो इस तरह के क्वेश्चन अगर बने कल को तो कोई कंफ्यूजन आप लोगों के माइंड में नहीं होना चाहिए। जितने अच्छे से आप लोग चीजों को तैयार करोगे लंबे समय से, उतने ही तरीके से आप लोग उसको याद भी रख पाओगे, ठीक है।
तो ये था टोटल आज का डिस्कशन। मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोगों ने इसको एंजॉय किया होगा। अगर हाँ तो फीडबैक देकर जरूर जाना कैसा लगा। बाकी पीडीएफ आप लोग टेलीग्राम से जाकर डाउनलोड कर लेना और इसी के साथ में मेरे साथ में ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक पर भी आप लोग कनेक्ट रह सकते हैं। आसपास सफाई रखिए, पानी और पेड़ पौधों को सेव कीजिए, पॉलीथीन और प्लास्टिक बैग बिल्कुल यूज नहीं करना है। नेक्स्ट लेक्चर मिलता हूँ, तब तक के लिए बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करा। मिलता हूँ नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद। और हाँ, अच्छे से पढ़ाई करते रहिए और अपना ध्यान रखिए। ओके।